नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे मौसम विभाग की तरफ से जारी किए गए अलर्ट के बारे में। बिहार में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है। मौसम बदलने से पिछले दिनों नवादा, कैमूर सहित कई जिलों में तेज बारिश तो कई में बूंदाबांदी हुई। कुछ जिलों पर ओले भी पड़े। इसके लिए पटना के मौसम विज्ञान केंद्र ने पहले ही अलर्ट जारी किया था। मौसम विभाग की माने तो तीन मई तक राज्य में मौसम इसी तरह बदलता रहेगा। तीस अप्रैल से तीन मई के बीच में राज्य के अलग अलग जिलों में बारिश और आंधी की संभावना जाहिर की गई है। यहाँ आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी कि आपके जिले में मौसम का मिजाज जो है कैसे कैसे बदलता है और किन किन स्थितियों में वो आगे बढ़ता है। एक मई के लिए मौसम विभाग ने Yellow Alert जारी किया है। मौसम विभाग की तरफ से जारी Yellow Alert के तहत बताया गया है कि राज्य के कई जिलों में 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आंधी व बारिश हो सकती है। बताया तो यह भी गया है कि अगले 48 घंटे तक राज्य भर में बारिश के साथ साथ धूल भरी आंधी चल सकती है। मौसम विभाग ने बताया कि एक चक्रवाती परिसंचरण जो पहले पूर्वी यूपी पर स्थित था, वह पूर्वी एमपी की ओर शिफ्ट हो गया है। इस चक्रवाती परिसंचरण से मध्य बिहार से होकर निम्न दबाव की रेखाएं गंगेटिया, पश्चिमी बंगाल तक जा रही है। यही वजह है कि बिहार के उत्तरी भाग में उत्तरी पूर्वी हवा और दक्षिणी भाग में दक्षिणी हवा चल रही है। बिहार में पुरवैया चलने से मौसम का मिजाज भी बदला है। मौसम विभाग की माने तो प्रदेश के दक्षिणी पश्चिमी भाग को छोड़कर अधिकतम तापमान में हल्की गिरावट आएगी एवं प्रदेश के कुछ जगहों पर अगले 48 घंटे के दौरान गरज के साथ बारिश और धूल भरी आंधी चलने का पूर्वानुमान है। विशेषकर दरभंगा, मधुबनी, शेखपुरा, लखीसराय, जमुई और नवादा के अलावा सीमांचल के कटिहार, अररिया, पूर्णिया और किशनगंज में आंधी के साथ बारिश होने की संभावना जताई गई है। मौसम में हुए अचानक बदलाव की वजह से पटना के तापमान में चार डिग्री सेल्सियस की गिरावट दर्ज की गई है। वहीं गुरुवार को गया राज्य का सबसे अधिकतम तापमान वाला स्थान रहा। यहाँ पर अधिकतम तापमान इकतालीस दशमलव छह डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। तीस अप्रैल से तीस मई तक के प्रदेश के कई हिस्सों में आंधी के साथ बारिश के आसार हैं। एक मई के लिए मौसम विभाग ने पहले ही अलर्ट जारी किया है। मौसम वैज्ञानिकों ने कहा है कि राजधानी के अधिकतम तापमान में गिरावट का मुख्य कारण है मध्य प्रदेश के पूर्वी हिस्से में चक्रवात बनता है। वहां पर चक्रवात बनने से राज्य का मौसम सीधे प्रभावित हो रहा है। यह चक्रवात मध्य प्रदेश से लेकर पश्चिम बंगाल के तटीय इलाके तक के हिस्से को प्रभावित कर रहा है। मौसम वैज्ञानिकों ने यह भी कहा है कि इस तरह की स्थिति आगे भी बने रहने की उम्मीद है। गुरुवार को ही नवादा एवं जमुई में आंधी चलने के साथ साथ बारिश हुई। प्रदेश में बदले हुए मौसम का प्रभाव तीन मई तक जारी रहेगा। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक अगले दो दिनों तक आंधी के साथ बारिश की संभावना है। इसके कारण अगले चौबीस घंटे में पटना के लोगों को गर्मी से राहत मिलने की संभावना है। पटना का तापमान बयालीस डिग्री के करीब पहुंच गया था, जिससे लू जैसी हालात थे। पिछली रात से ही तेज हवाएं चल रही है, जिससे पारा लुढ़क कर सैंतीस डिग्री तक पहुंच गया है। इससे पटना वासियों को बड़ी राहत मिल रही है। अगले दो दिनों में तेज हवाओं और बारिश के कारण बड़ी राहत मिल सकती है। कोरोना वायरस के कारण पहले ही जनजीवन प्रभावित हुआ है। ऐसे में अब आंधी पानी का अलर्ट भी जारी किया गया है। तो ये थी मौसम को लेकर जानकारी। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद।